नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel NRJ finance पर एक बार फिर से। और आज मैं TRENT के बारे में कुछ पॉजिटिव और कुछ निगेटिव बात करूंगा, लेकिन मेरे निगेटिव बात करने का मतलब ये नहीं है कि चीज़ें ख़राब हो गई हैं, कंपनी ख़राब हो गई है, और ऐसा कोई भी डिसीज़न मेरी तरफ से नहीं है, ठीक है। और देखते हैं कंपनी में क्या पॉजिटिव है, क्या निगेटिव है, और वो निगेटिव किस लिए है, पॉजिटिव किस लिए है, सारी चीज़ें अभी इसी वीडियो में हम लोग चेक करेंगे। और चूंकि आज जो TRENT का स्टॉक है वो 500 Points के आसपास में गिरा, ऑलमोस्ट 450 Points तो क्लोजिंग तक में वो नीचे था, ठीक है। और रिजल्ट था आज उसका, तो ऐसा क्या हुआ जो स्टॉक गिर गया, सारी चीज़ें देखते हैं। और इसी के साथ में यूट्यूब चैनल यही वाला NRJ Finance, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और Telegram चैनल, कई लोग स्कैम कर रहे हैं Telegram के नाम पे, NRJ Finance के नाम पे, तो जो लिंक दिया है नीचे, उसी लिंक को यूज करके आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। That is completely free और कोई पैसा नहीं मांगा जा सक जाता है, किसी को कोई पैसा मत देना। तीसरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, मैं Angel One का अभी NSE registered Angel One का सब ब्रोकर हूं, तो आप मेरे लिंक के थ्रू DEMAT account ओपन कर सकते हैं और हमारे WhatsApp ब्रॉडकास्ट में ऐड होकर के डेली रेगुलर स्टॉक अपडेट्स ले सकते हैं। मैं वहां पर सपोर्ट करने के लिए रहूंगा। अब चलिए बात करते हैं TRENT की। तो TRENT का अगर आप रिजल्ट देखोगे, आज की जो न्यूज़ थी, TRENT में रिजल्ट आया 47% का इनका net profit जंप किया है YOY, यानी लास्ट ईयर से अगर आप कंपेयर हो तो स्क्रीनर में मैं गया, यहाँ पर मैंने देखा ये जो स्टॉक है TRENT, इसका सितंबर दिसंबर मार्च जन, हाँ ये क्वार्टरली बेसिस है, ठीक है। क्वार्टरली बेसिस जो इनका YOY है, लास्ट ईयर कितना था 228 CR, और इस साल इस, इसी सितंबर में इनका कितना आया 335। और चूंकि ऐसा रिजल्ट आया तो फिर लोगों ने बोला 47% का जंप है, ठीक है। फिर उसके बाद में स्टॉक क्यों गिरा? स्टॉक गिरा बिकॉज यहाँ पर कंपनी का जो net profit है वो 14% डाउन है ऑन सीक्वेंशियल बेसिस। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि एक दो क्वार्टर डगमगा रहे हैं, ठीक है, अभी तीन लगभग तीन क्वार्टर लगभग डगमगा चुके हैं इसके, यानी कि अगर इससे पहले वाला जो क्वार्टर था अप्रैल मई जून, ठीक है, फर्स्ट क्वार्टर, वहां पे इसका जो प्रॉफिट आया था मतलब जनवरी फरवरी मार्च वाले से इतना डाउन हो गया, 712 करोड़ का मतलब अगर आप जनवरी फरवरी मार्च वाला क्वार्टर लो लो, ये मार्च में आया था 712 CR का प्रॉफिट। फिर उसके बाद में 391 CR का प्रॉफिट बचा अप्रैल मई जून, जून वाले क्वार्टर में, और फिर जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर, ये अभी अक्टूबर में इसका रिजल्ट आया, पता चला कि यहाँ पर ये इससे भी ज्यादा गिर गया, थोड़ा 14% के आसपास में और गिरा। और इसी चक्कर में स्टॉक का प्राइस जो है वो लगभग आज जो लो इसने बनाया था 6300 के आसपास का लो बनाया, क्लोजिंग आई है 6500 की। यहाँ पर मैं कैश एंट्री की बात करता हूँ, ये वही TRENT का स्टॉक है जिस जो कभी 600 रुपए के आसपास था। मैंने इसका वीडियो बनाया था और इसके साथ में टाटा कॉफी और TRENT दोनों को मैंने बोला था। खैर अभी इसमें अगर एंट्री ली जाए तो कहाँ ली जाए दोस्तों? मेरा अगर स्टॉक को, स्टॉक के प्राइस को देखो 170 पी इसका अभी भी है। मेरे हिसाब से बेस्ट एंट्री जो रहेगी, लेवल रहेगा वो 3000 पॉइंट का डिस्काउंट मिलने के बाद होगा। यानी जो स्टॉक ने ऑल टाइम हाई 8345 बनाया है, मेरे हिसाब से 5345 या 40 बोल दीजिए, 5340 के आसपास अगर मिलता है then it is good, good to enter. और इसके साथ में चांसेस कम है थोड़े, लेकिन आ सकता है। अगर 50 ईएमए को एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ये टच करेगा आकर के, तो इवन 5400 भी आया, मैं वहां पे थोड़ी एंट्री बनाऊंगा। अब स्टॉक के पॉजिटिव की बात करते हैं और निगेटिव। ये ऐसा क्यों हुआ जो स्टॉक नीचे आ रहा है, स्टॉक का रिजल्ट नीचे ये ऐसे घटता क्यों गया? तो दोस्तों अगर इस चीज पे अगर हम लोग बात करेंगे तो खुद से भी आप देख सकते हो कि मार्च के क्वार्टर के बाद में गर्मी इतनी हो जाती है, आदमी शॉपिंग क्या करेगा, मतलब परेशान होने लगता है आदमी, शॉपिंग वॉपिंग उतनी होती नहीं है। और असली शॉपिंग होती है फेस्टिव सीजन का जो अपना ये आता है, कौन सा, दिवाली से स्टार्ट होता है, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर एक ये हो गया, फिर होली उधर आती है तो होली वाला भी आपका मार्च में कवर हो जाता है, तो जनवरी फरवरी मार्च, यानी ये जो दो क्वार्टर होते हैं इनमें शॉपिंग सही से होती है। तो मेरा मानना है अब ये जो इसका गिरना था गिर चुका है, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वार्टर जो है यानी अक्टूबर नवंबर दिसंबर वाले में इनका प्रॉफिट बढ़ेगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वार्टर में क्या होता है। मैं भी यही हूँ, हम सभी यहीं पर, यहीं पर हैं, लेट्स सी. अच्छा, पॉजिटिव बातें करें, TRENT अपनी ब्रांचेस हर जगह फैला रहा है, इवन ये अब्रॉड भी जा चुके हैं, दुबई वगैरह में भी इन, इन लोगों ने खोल रखा है जूडियो का, तो ये बहुत अच्छी चीज है, एक्सपेंड कर रहे हैं। और नो डाउट TRENT को या टाटा स्टार बाजार बोल दीजिए, अभी ये लोग बहुत ज्यादा ग्रोथ इनमें बाकी है और ये लोग करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नहीं किया है, और Angel One में DEMAT account आप ओपन कर सकते हैं यूजिंग माई referral link, और साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंचे। तो आज का वीडियो था बेसिकली TRENT इतना क्यों गिरा और हमें क्या करना चाहिए और रीजन क्या था गिरने का, वो सारी चीजें मैंने डिस्कस की। पॉसिबिलिटी क्या है, in one word Trent is still very strong company और एक्सपेंड करती जाएगी। एंट्री कहाँ लें उसका भी लेवल मैंने आपको बता दिया है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.